हेलो फ्रेंड्स यह है 120D plotter का printer head और आज हम इस वीडियो में दिखाएंगे कि हम इसे कैसे install करते हैं अभी हम इसको side पर रख देते हैं इस printer head के साथ हमें कुछ installation guide मिलती हैं इसमें pictures दिखाई गई हैं कि कैसे printer head को install करते हैं अब इसके box को खोल लेते हैं इसके box में हमें मिलता है एक printer head और inks यह head है इस head में हम यहां पर inks install होती हैं इसे side पर रख देते हैं अभी अब यह वो inks हैं जो इसमें install की जाती हैं जो हमें colors inks के मिलते हैं वो होते हैं black, cyan, magenta ink की quantity जो होती है वो 30 ml होती है colors, colored inks की और yellow color भी हमें मिलता है इन ती लोगा colors के combination प्लस black के combination के साथ कोई भी print निकाला जाता है अब इन inks को install करके देखते हैं हमने ink जहां install होती है वो cover खोल लिया है यह head में inks लगी हुई है inks बाहर निकाल लेते हैं yellow निकाल लिया हमने, magenta, cyan और black head के अंदर inks की जो location होती है वो inks के color से समझ आती है अब इसे बंद कर देते हैं अब हम यह उपर का cover खोलेंगे और आपको हम दिखाते हैं कि ink head कैसे move होता हुआ एक जगा पर आ जाता है और वहां पर जाके stable हो जाता है यह ink head stable हो गया है अब हम इसको उठाके एक as you position पर ले आएंगे जहां से हम इसको easily बाहर निकाल सकें यह जो white color का आप देख रहे हैं यह ink head का lever है इसे हम उपर करेंगे तो easily head बाहर आ जाएगा यह हमारा पुराना head है इसे हम side पर रख देते हैं अब हम यह अपना नया head इसमें install करेंगे जैसे हमने निकला था वैसी install करेंगे और यह lever down कर दिया है हमने एक बार दुबरा दिखा देते हैं आपको lever up, lever down head इसमें install हो गया है अब हम इसमें inks लगाएंगे दुबरा इंक जहां लगती है वो कर खोलेंगे और जो हमें नई inks मिली थी जो जिसको हम मैं demo ink कह रहा था वो इसमें लगाएंगे yellow की जगा पे yellow magenta की जगा पे magenta स्यान की जगा पे स्यान और black की जगा पे black अब थोड़ी दिक्कत दे रही है यह लगी है अब हम इस plotter को restart करेंगे हमारा plotter restart हो चुका है ओके दमाएंगे तो हमारा printer की alignment शुरू हो जाएगी यह थोड़ा लंबा procedure है इसमें 5-10 मिनट लगते हैं अब यह हमारा printer align हो गया है और अब हम एक demo print निकाल के देखेंगे इसमें से कि हमारी जो inks हैं वो सही install हुई है की नहीं है inks का जो level है वो सही है की नहीं है देखते हैं अब आप देखेंगे यह हमारा print निकल के आया है और इस print की quality से ही है अब देख्ते हैं झाल